नमस्कार साथियों, अभिव्यक्ति परिवार में आप सभी का स्वागत है। आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं 19 अगस्त यानी कि आज के करंट अफेयर को हम पढ़ने वाले हैं। तो इस सेशन की शुरुआत करते हैं हम एक ज़बरदस्त शायरी के साथ। तो अर्ज किया है, ये ज़िंदगी हंसी है, इससे प्यार करो, अभी रात है तो सुबह का इंतज़ार करो। क्या ये ज़िंदगी हंसी है तो इससे प्यार करो, अभी रात है तो सुबह का इंतज़ार करो, वो पल भी आएगा ज़िंदगी में जिसकी ख्वाहिश है आपको, रब पर भरोसा रखो और वक्त का एतबार करो। ठीक है, तो देखिए आपको ईश्वर पर भरोसा रखते हुए अपनी मेहनत करनी है और वक्त का इंतज़ार करना है, क्योंकि वक्त क्या है सब कुछ सिखा देता है और वक्त सभी का आता है तो अपना भी आएगा। तो लगातार मेहनत करते रहना है। तो चलिए आज का जो पहला क्वेश्चन है वो देख लेते हैं कि हाल ही में देश का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर कहाँ स्थापित किया गया है। ऐसा पहली बार हुआ है जब देश में थ्री डी प्रिंटेड डाक की स्थापना की गई है। ठीक है, तो ये देखो डाकघर कहाँ पर स्थापित किया गया है तो वो आपको चयन करना है, कमेंट्स करके आपको बताना है कि थ्री डी प्रिंटेड डाकघर कहाँ स्थापित किया गया है। चार ऑप्शन है, जयपुर, दिल्ली, बेंगलुरु, विशाखापट्टनम। ठीक है, तो हमारा जो सही आंसर है वो क्या है कि भारत का सबसे पहला थ्री डी प्रिंटेड जो डाकघर स्थापित किया गया है वो कहाँ पर स्थापित किया गया है, तो बेंगलुरु में स्थापित किया गया है। ठीक है, कहाँ पर स्थापित किया गया है, बेंगलुरु में स्थापित किया गया है। अब ये देखो न्यूज में किस प्रकार से रहा है उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं ताकि हमें पता चले कि जो वास्तविक तथ्य है वो क्या है और ये किस प्रकार से न्यूज में रहा है, तो वो थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो वो न्यूज में रहा है बेंगलुरु, ये खुला देश का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर पैंतालीस दिन में, पैंतालीस दिन में इसका काम पूरा हुआ है। ठीक है, तो ये जो डाकघर खोला गया है इसका काम 45 दिन में हुआ है। ठीक, और ये जो डाकघर कहाँ पर खोला गया है ये फैक्ट आपको याद रखना है। कितने दिन में कंप्लीट हुआ है वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन खोला कहाँ पर गया है वो आपको याद होना चाहिए। तो कहाँ पर खोला गया है, ये बेंगलुरु में खोला गया है। ठीक है, अगर बात करें कि भारत में डाक सेवा की, तो भारत में सबसे पहले डाक सेवा किसने शुरू की थी और कब शुरू की थी, तो देखो सबसे पहले जो डाक सेवा भारत में शुरू हुई है वो सत्रह सौ छियासठ में हुई है, जब वो वॉरेन हेस्टिंग ने इसकी शुरुआत की थी। तो कलकत्ता में एक डाकघर की स्थापना की थी, कब, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में। ठीक है, देखो डाकघर की स्थापना हुई है सत्रह सौ चौहत्तर में, लेकिन ये जो डाक सेवा पहली बार ये जो व्यवस्था का आरंभ किया गया है ये किसने किया था, वॉरेन हेस्टिंग ने शुरू किया था, सत्रह सौ छियासठ में शुरू किया था। लेकिन ये जो डाक व्यवस्था थी वो प्रॉपर रूप से काम नहीं कर रही थी। हम बात करेंगे एक व्यवस्थित डाक व्यवस्था की, तो व्यवस्थित डाक व्यवस्था की शुरुआत की है लॉर्ड डलहौजी ने अठारह ईस्वी में। ये आपको याद रखना है कि जो व्यवस्थित डाक की जो डाक सेवा है इसकी स्थापना कब हुई है, तो एक एक अक्टूबर अठारह सौ चौवन में इसकी स्थापना की गई थी। और किसने किया है, तो लॉर्ड डलहौजी ने किया है। उस समय लॉर्ड डलहौजी भारत के गवर्नर हुआ करते थे। तो ये आपको याद रखना है कि भारत में व्यवस्थित डाक सेवा की शुरुआत किसने की है, लॉर्ड डलहौजी ने की है। और एक क्वेश्चन ऐसे पूछा जाए कि भारत में पहली बार डाक सेवा कब शुरू की गई थी, अगर ऑप्शन में है सत्रह सौ छियासठ तो आपको सत्रह सौ छियासठ टिक करना है, अगर नहीं है तो फिर अठारह सौ चौवन को टिक करना है, ठीक है। तो ये कुछ फैक्ट हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं डाक सेवा से संबंधित। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। अगला जो क्वेश्चन है, कभी कभार अखबारों में देखे जाने वाला नाहरगढ़ जैविक उद्यान कहाँ स्थित है, ठीक है। चूंकि ये इंपॉर्टेंट है और ये न्यूज में रहा है, जीएस की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है। जो नाहरगढ़ जैविक उद्यान है वो कहाँ पर स्थित है, आपको कमेंट्स करके बताना है। चार ऑप्शन है, जयपुर, अजमेर, अलवर, जोधपुर, ठीक है। तो नाहरगढ़ जैविक उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो नाहरगढ़ जो जैविक उद्यान है वो जयपुर जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में स्थित है। देखो इसकी स्थापना कब हुई है और ये <clears throat> तो वो भी थोड़ा सा देख लेते हैं कि देखो इसकी स्थापना की गई थी 2013 में और इसका उद्घाटन उद्घाटन जो हुआ है वो कब हुआ है, 2016 में हुआ है, ठीक है। देखो स्थापित तो कर दिया गया था 2013 में स्थापित कर दिया गया है इसको, और इसका उद्घाटन 2016 में किया गया है। मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। ये है कहाँ पर, ये इंपॉर्टेंट है, इसकी लोकेशन आपको याद रखनी है कि ये जयपुर जिले में स्थित है। जयपुर जो दिल्ली राजमार्ग है वहाँ उसके निकट स्थित है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। नाहरगढ़ जैविक उद्यान कहाँ पर स्थित है? जयपुर जिले में स्थित है और इसका उद्घाटन कब किया गया था, तो 2016 में किया गया था, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। अब ये देखो न्यूज़ में किस प्रकार से रहा है। जो जीएस की मौत के बाद लोयन सफारी पर संकट है, ठीक है। ये जीएस क्या है? जीएस एक लोयन है, ठीक है। क्या है? लोयन है, शेर है ये, ठीक। देखो इसकी हाल ही में मौत हो गई है और ये कहाँ पर था? ये जीएस नाम का जो शेर है वो इस नाहरगढ़ जैविक उद्यान में था, जिसकी हाल ही में मौत हो गई है। और उसके बाद यहाँ पर जो शेरनी रहती है जिसका नाम है सफारी, ठीक है, तो उस पर भी थोड़ा सा खतरा मंडरा मंडरा रहा है, ठीक है। तो इसलिए ये न्यूज़ में रहा है। तो आपको ये याद रखना है कि जो शेर हैं उनको आईयूसीएन की रेड लिस्ट में कौन सी श्रेणी में रखा गया है, इन पर हम चर्चा कर चुके हैं। तो आपको कमेंट्स करके बताना है कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शेर को कौन सी श्रेणी में रखा गया है और बाघ जो है, जो टाइगर हैं, उनको कौन सी श्रेणी में रखा गया है। दोनों आपको कमेंट्स करके लिखने हैं, ठीक है। देखो दोनों को हम चर्चा कर चुके हैं, दोनों के बारे में हम समझ चुके हैं पहले।
आगे वो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो, हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट की इंडिया आर्ट लिस्ट 2023 में भारत के 50 सबसे अमीर कलाकारों में प्रथम स्थान पर कौन है? ठीक है, तो हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है और ये जो रिपोर्ट जारी की है ये हुरून रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा जारी की गई है, जो कि एक अमेरिका के इंस्टीट्यूट है। और इसने ये जो इंडिया आर्ट लिस्ट 2023 से ये जारी किया है, जिसमें भारत के 50 सबसे अमीर कलाकारों की बात की गई है और उसमें तो सबसे जो प्रथम स्थान पर है वो कौन है, उसका नाम आपको बताना है। जोगेन चौधरी, अर्पिता सिंह, अनीश कपूर, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो जो प्रथम स्थान पर है, फर्स्ट स्थान पर है, वो कौन है? एक प्रसिद्ध आर्टिस्ट है और जिनका नाम है अनीश कपूर। क्या नाम है? अनीश कपूर है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। ये चूंकि अभी न्यूज़ में रहा है तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ठीक है, अब ये न्यूज़ में किस प्रकार से रहा है इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए, अनीश लगातार पांचवें साल सबसे कामयाब भारतीय कलाकार हैं। ठीक है, और इनका देखो जो वार्षिक टर्नओवर है वो आपको याद नहीं रखना है, लेकिन देख लेना है थोड़ा सा, वार्षिक टर्नओवर कितना है तो इक्यानवे करोड़ रुपए है। ठीक है, और अब तक इनकी जो सबसे महंगी जो कलाकृति बिकी है वो कितनी बिकी है, तो नौ करोड़ नौ पॉइंट सत्ताईस करोड़ की वो बिकी है। कितने की बिकी है? नौ पॉइंट सत्ताईस करोड़ की बिकी है। ये देखो प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं, ठीक है, और ये मतलब अपनी कलाकृति के लिए विश्व में प्रसिद्ध है और लगातार पांचवी बार ये शीर्ष पर बने हुए हैं। ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में विश्व शूटिंग चैंपियनशिप के 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम स्पर्धा में भारत को पहली बार स्वर्ण पदक किसने दिलाया है? ठीक है, ये अपना क्वेश्चन है। देखो, एक चैंपियनशिप है विश्व शूटिंग चैंपियनशिप, जिसमें ये जो 10 मीटर एयर पिस्टल है इस श्रेणी में भारत को किसने पहली बार स्वर्ण पदक दिलाया है, ये आपको बताना है। ठीक है, अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इस विश्व शूटिंग चैंपियनशिप के जो 10 मीटर एयर शूटिंग वाला जो है, ठीक है, 10 मीटर की दूरी से जो शूटिंग की जाती है उसमें भारत ने पहली बार स्वर्ण पदक जीता है। पहली बार क्या हुआ है? स्वर्ण पदक जीता है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये आपको बताना है कि किसने भारत को स्वर्ण पदक दिलवाया है।
ऑप्शन है ईशा सिंह, शिवा नरवाल, ए और बी दोनों, और दोनों में से कोई नहीं, ठीक है। तो जो सही आंसर है वो क्या है? सी, यानी कि जो ईशा सिंह और शिवा जो नरवाल है, इन्हें दोनों ने मिलकर क्या किया है, ये स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है। तो कोई ये न्यूज़ में किस प्रकार से रहा है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली बार हुआ है जब भारत विश्व जो शूटिंग चैंपियनशिप है उसमें स्वर्ण पदक जीता है। तो न्यूज़ में किस प्रकार से रहा है उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। देखो, विश्व शूटिंग चैंपियनशिप पहली बार 10 मीटर एयर पिस्टल में भारत को खिताब दिलाया है। किसने दिलाया? ईशा और शिवा की जोड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है। दोनों ने मिलकर स्वर्ण पदक जीता है। अब देखो, ये जो ये मिश्रित प्रतियोगिता थी, क्वेश्चन में ही दिया गया था, जो मिश्रित प्रतिस्पर्धा है उसमें भारत को किसने स्वर्ण पदक दिलाया है, ठीक है। तो अगर इनके स्कोर की बात करें, दोनों के मिलाकर जो स्कोर है, भारत का कुल स्कोर था पाँच सौ तिरासी, ठीक है। अगर इनमें दोनों में अलग अलग की बात करें तो ईशा का जो स्कोर है दो सौ नब्बे था और जो नरवाल का जो स्कोर है दो सौ तिरानवे है। दोनों को मिलाकर भारत का जो स्कोर था टोटल पाँच सौ तिरासी था, ठीक है। और भारत ने किसको पछाड़ा है, तो बात करें देखो तुर्की को, तुर्की को पीछे छोड़ते हुए तुर्की का जो स्कोर था पाँच सौ इक्यासी था। तुर्की का स्कोर कितना था? पाँच सौ इक्यासी था और भारत का पाँच सौ तिरासी था, ठीक है। चूँकि ये मिश्रित प्रतियोगिता है, इसमें जो प्रतियोगी हैं उनके द्वारा जो कुल स्कोर अर्जित किया गया है उनको जोड़कर फिर लास्ट में निकाला जाता है कि सबसे ज़्यादा स्कोर किस देश का है, ठीक है, उसको स्वर्ण पदक दिया जाता है, ठीक है। तो ईशा और शिवा ने मिलकर क्या किया है, विश्व शूटिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। ये आपको याद रखना है और ये इतिहास में पहली बार हुआ है जब भारत को विश्व शूटिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक मिला हो। अगला जो क्वेश्चन है अपना कि अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी कौन है? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी पहली बार हुआ है भारत में जब एक ही खिलाड़ी ने लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीता हो, ठीक है, और वो भी विश्व स्तर पर दो बार क्या हुआ है, लगातार दो बार स्वर्ण पदक जीता है। तो भारत को लगातार दो बार स्वर्ण पदक जिताने वाली जो पहली जो महिला खिलाड़ी है वो कौन है? ऑप्शन है अंतिम पंघाल, विनेश फोगाट, सरिता मोर और सोनम मलिक, ठीक है। तो देखो ये अंडर ट्वेंटी ये जो चैंपियनशिप है और चैंपियनशिप का नाम है विश्व कुश्ती चैंपियनशिप, ठीक है। तो इसमें भारत को जिसने स्वर्ण पदक दिलाया है उसका नाम है अंतिम पंघाल, ठीक। देखो ये जो हरियाणा की है, और इन्होंने क्या किया है, भारत को लगातार दो बार विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक दिला दिलाया है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगर बात करें कि इनका जो इन इन्होंने कौन से वर्ग में भाग लिया था, तो बावन जो वेटेज है उस वर्ग में स्वर्ण पदक जीत कर आई है, ठीक है। क्योंकि बावन किलो वाला जो वर्ग है उसमें इन्होंने क्या किया था, स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है। और ये लगातार दूसरी बार हुआ है। तो ये भी आपको याद रखना है कि विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में भारत को स्वर्ण पदक दिलाने वाली जो महिला है वो कौन है, अंतिम पंघाल है। अब ये न्यूज़ में किसमें किस प्रकार से रहा है, अंतिम पंघाल ने लगातार दूसरी बार स्वर्ण जीतकर रचा है इतिहास, ठीक है। क्या रचा है इन्होंने, एक इतिहास रच दिया है, ठीक है। लगातार दो बार इन्होंने क्या कर लिया, स्वर्ण पदक जीत लिया है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से न्यूज़ में रहा है। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखो, भारत ने किस देश को हराकर नोवी सैफ चैंपियनशिप जीती है, ये भी न्यूज़ में रहा है, तो इसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं, क्योंकि आज जो खेल से संबंधित क्वेश्चन ज़्यादा है तो करंट में हालांकि ये जो न्यूज़ में रहे हैं तो पढ़ना तो अपने को पड़ेगा ही, ठीक है। तो भारत ने किस देश को हराकर नोवी सैफ चैंपियनशिप जीती है, ये आपको कमेंट्स करके बताना है। श्रीलंका, कुवैत, मालदीव और बांग्लादेश। तो भारत ने किसको हराकर जीता है? देखो ये सैफ चैंपियनशिप क्या है इसको भी थोड़ा सा हम समझेंगे। और भारत ने नौवीं बार ये सैफ चैंपियनशिप जीती है और इस बार जो हमने हराया है वो कुवैत को हराया है। अब ये न्यूज़ में किस प्रकार से रहा है, तो <clears throat> थोड़ा सा पहले इसके बारे में समझ लेते हैं। जो सैफ चैंपियनशिप है ये क्या है और इसकी शुरुआत कब हुई थी और कब कब भारत ने जीता था, तो वो थोड़ा सा देख लेते हैं पहले। तो ये एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त है एक फुटबॉल टूर्नामेंट है, ठीक है। किससे संबंधित है ये चैंपियनशिप? फुटबॉल से संबंधित है। तो ये आपको याद रखना है, जो सैफ चैंपियनशिप है वो किससे संबंधित है, फुटबॉल से संबंधित है। अब ये किसके द्वारा आयोजित की जाती है, तो नाम से ही पता चल रहा है ये सेप द्वारा आयोजित की जाती है। अगर सेप की फुल फॉर्म की अगर बात करें तो दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ है, यानी कि ऐसे कहें कि साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन है, ठीक है। इसके द्वारा ये आयोजित की जाती है। और पहली बार कब आयोजित की गई थी, तो उन्नीस सौ तिरानवे में इसका पहली बार आयोजन किया गया था। उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2023 के बीच में हमने क्या किया है, इसको नौ बार जीत लिया है, ठीक है। और ये अब तक कितनी बार खेली गई है, तो चौदह बार खेली जा चुकी है। चौदह में से नौ बार जो जीत हुई है वो भारत की हुई है, ठीक। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि चौदह में से नौ बार किसी चैंपियनशिप को जीतना मतलब बहुत बड़ी बात होती है, ठीक। तो ये आपको याद रखना है।
देखो, पहली बार इसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। जब इसकी शुरुआत की गई थी तब इसको क्या बोला जाता था? तो दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन गोल्ड कप बोला जाता था, यानी कि ऐसे कहें कि सार्क गोल्ड कप बोला जाता था इसको, ठीक है। लेकिन 2008 में इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया है? सेफ चैंपियनशिप कर दिया है, ठीक है। तो नाम कब चेंज किया है ये आपको इतना याद नहीं रखना है, लेकिन ये याद रखना है कि 14 में से 9 बार हम जीत चुके हैं इसको, और पहली बार इसको आयोजन उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। और ये किससे संबंधित है? तो एक फुटबॉल, ये टूर्नामेंट है, फुटबॉल से संबंधित है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। और हमने 2023 में किसको हराया है? तो कुवैत को हराया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक। बाकी आगे बढ़ते हैं। देखो, हाल ही में कौन सा देश ग्लोबल क्राइसिस रिस्पॉन्स ग्रुप में शामिल हुआ है? अब ये जो ग्लोबल क्राइसिस ग्रुप है, ये जो ग्लोबल क्राइसिस रिस्पॉन्स ग्रुप है, इसमें हाल ही में एक देश को शामिल किया गया है। अब किसको शामिल किया गया है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। ईरान, सीरिया, मिस्र, भारत है। तो इनमें से किसको शामिल किया गया है इस ग्रुप में? तो हाल ही में भारत को इसमें शामिल किया गया है। अब देखो, इस ग्रुप की स्थापना कब हुई और इसका उद्देश्य क्या है वो भी थोड़ा सा देख लेते हैं। इसकी देखो स्थापना जो हुई है वो 2022 में हुई है, यानी कि लास्ट ईयर, ऐसे कह सकते हैं कि लास्ट ईयर इसकी स्थापना हुई है। और इसकी स्थापना क्यों की गई थी? जो खाद्य सुरक्षा है और जो ऊर्जा है, जो वित्त है, उससे संबंधित अगर कोई क्राइसिस उत्पन्न होता है, जो कोई संकट उत्पन्न होता है, तो उसके समाधान करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। तो ये याद रखना है अपने को कि इसकी स्थापना कब हुई है, 2022 में हुई है, यानी कि लास्ट ईयर हुई है। खाद्य सुरक्षा वित्त में तत्काल जो वैश्विक मुद्दे के समाधान के लिए इसकी स्थापना की गई है और इन सभी मुद्दों पर जो वैश्विक प्रतिक्रिया आती है, ठीक है, यानी कि अलग-अलग देश अलग-अलग प्रतिक्रिया करते हैं इन मुद्दों को लेकर, उनमें समन्वय स्थापित करने के लिए इसकी स्थापना की गई है। अगर इसके सदस्य देशों की बात करें तो इसके सदस्य हैं बांग्लादेश, ये बारबा Barbados, Denmark, Germany, Indonesia, Senegal और अब भी हाल ही में 2023 में इसमें भारत भी शामिल हो गया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि भारत इस ग्लोबल क्राइसिस रिस्पॉन्स ग्रुप में शामिल है और भारत के पड़ोसियों में से सिर्फ एक देश इसमें शामिल है, कौन सा? बांग्लादेश शामिल है, ठीक है। इसमें पाकिस्तान, अफगानिस्तान, म्यांमार, नेपाल, भूटान, श्रीलंका ये शामिल नहीं है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट जो अपना क्वेश्चन है, ताइवान ने भारत में कहाँ पर तीसरा राजनीतिक कार्यालय या राजनयिक कार्यालय खोलने का ऐलान किया है? तो ये भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि जो ताइवान है वो भारत में तीसरा जो राजनयिक कार्यालय है वो खोलने की घोषणा कर चुका है। और वो कहाँ पर खोलेगा तो वो थोड़ा सा देख लेते हैं, जयपुर, रांची, मुंबई, हैदराबाद। तो देखो तीसरा जो राजनीतिक कार्यालय है, ये जो दूतावास है वो कहाँ पर खोला जाएगा? तो मुंबई में खोला जाएगा। इससे पहले भारत में दो और वो खोल चुका है, एक तो नई दिल्ली में और दूसरा जो है वो कहाँ पर है, वो चेन्नई में है। ठीक है, एक नई दिल्ली में है, दूसरा चेन्नई में है और तीसरा कहाँ पर खोलेगा, ये मुंबई में खोलेगा। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है कि ताइवान तीसरा अपना राजनीतिक कार्यालय खोल रहा है भारत में। ठीक, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, कोई भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल करने के प्रस्ताव को किस राज्य सरकार ने मंजूरी दे दी है? यानी कि ऐसे कहें कि जो कोई भाषा है उसका संबंध किस राज्य से है। ठीक है, इसको थोड़ा सा अगर घुमा फिरा कर पूछ लें कि कोई भाषा का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है, ठीक है, या फिर ऐसे पूछ ले कि ये जो कोई भाषा है वो कहाँ पर बोली जाती है, कौन से राज्य में बोली जाती है। तो ये जो तीनों क्वेश्चन है उनका एक ही आंसर है, उड़ीसा, सिक्किम, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल। ठीक, चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से जो सही आंसर है वो कौन सा है, ये कोई भाषा कहाँ पर बोली जाती है, ये आपको थोड़ा सा याद रखना है, ये उड़ीसा में बोली जाती है और उड़ीसा सरकार ने इसको मंजूरी दे दी है कि इसको आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाए। अभी देखो आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है क्योंकि इसको राज्य सरकार ने तो अनुमति दे दी है, लेकिन जो सेंटर है, सेंटर ने अभी कोई संविधान संशोधन नहीं किया है और आठवीं अनुसूची में भाषाओं को शामिल करने के लिए संविधान संशोधन की ज़रूरत होती है। ठीक है, तो अभी इसको देखो आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया है, लेकिन आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए जो राज्य सरकार है उसने अनुमति दे दी है, केंद्र सरकार ने अभी अनुमति नहीं दी है। तो ये आपको याद रखना है कि कोई भाषा कहाँ पर बोली जाती है, तो उड़ीसा में बोली जाती है। ठीक है, अगर बात करें भाषाओं की, ठीक है, तो भाषाएं कहाँ पर उल्लेखित है, तो आठवीं अनुसूची में है। आठवीं अनुसूची में किनका उल्लेख है, तो भाषाओं का उल्लेख है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, देखो अनुसूचियों की अगर बात हो रही है तो भारत के मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी, तो ये आपको बताना है कि मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं। तो कितनी अनुसूचियां थी, आठ अनुसूची थी, टोटल आठ अनुसूची थी।
ठीक है। लेकिन वर्तमान में कितनी है, तो वर्तमान में देखो इसमें चार और जोड़ दी गई हैं और टोटल कितनी हो गई, तो टोटल बारह हो गई हैं। अब वो चार कौन कौन सी जोड़ी गई हैं और कब कब जोड़ी गई हैं, ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि कई बार अनुसूचियों से क्वेश्चन बन चुके हैं जीएस में और आगे भी बनेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अब देख लेते हैं कि ये जो आठवीं अनुसूची है जिसमें भाषाओं का उल्लेख है, उसमें कौन कौन सी भाषाएं उल्लेखित हैं, ठीक है। तो वर्तमान में चौदह सॉरी वर्तमान में बाईस भाषा उल्लेखित हैं। और जो मूल संविधान की अगर बात करें, मूल अनुसूचियों की अगर बात करें, तो मूल अनुसूचियों में चौदह भाषाएं उल्लेखित थी, यानी कि चौदह भाषाओं को शामिल किया गया था मूल अनुसूची में, लेकिन संशोधन के माध्यम से इनमें और भाषाएं जोड़ दी गई हैं, ठीक है। और अब कितनी हो गई है टोटल बाईस भाषाएं। अब वो बाईस भाषा कौन सी है, इन पे एक थोड़ी सी नज़र डाल लेते हैं, ताकि अगर थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ होगा तो जब भी आप क्वेश्चन को देखेंगे तो समझ में आएगा कि हाँ ये ऐसा पढ़ा है, तो तुक्के से भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो जो मूल संविधान की अगर बात करें, मूल अनुसूचियों की अगर बात करें, तो उनमें कितनी थी, चौदह भाषाएं थी। अब ये चौदह भाषाएं कौन कौन सी थी उनको थोड़ा सा देख लेते हैं। इसमें असमिया है, बंगाली है, गुजराती, hindi, कन्नड़, कश्मीरी, मलयालम, मराठी, उड़ीसा, ठीक है, पंजाबी, संस्कृत, तमिल, तेलुगु और उर्दू। ये कितनी है टोटल चौदह भाषाएं होगी जो कि मूल अनुसूची में शामिल की गई थी, ठीक है। उसके बाद में जो पंद्रहवीं भाषा ऐड की गई है वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ था जब कोई एक भाषा ऐड की गई थी संशोधन के माध्यम से, और वो भाषा कौन सी थी, यानी कि पंद्रहवीं भाषा कौन सी बनी है, सिंधी बनी है, ठीक है। और इसको कब ऐड किया गया था, तो सिंधी जो भाषा है इसको ऐड किया गया था उन्नीस सौ सड़सठ में। ये आपको याद रखना है कब ऐड किया गया था, ये इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ में इसको अनुसूची में जोड़ा गया था, आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। देखो उसके बाद इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा भी तीन भाषाओं को और जोड़ा गया है, ठीक है। और वो तीन भाषाएं कौन कौन सी हैं, कोंकणी है, नेपाली है, मणिपुरी है, ठीक है। ये तो ये तीन भाषाएं जोड़ी गई हैं। उसके बाद देखो चार भाषाओं को और जोड़ा गया है। तो ये जो पहली भाषा है जो जोड़ी गई थी संशोधन के माध्यम से वो इम्पोर्टेंट है, और ये जो लास्ट में जो चार भाषाएं जोड़ी गई हैं वो भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये सबसे लास्ट में जोड़ी गई है। कब, 2014 में, और बानवा जो संविधान संशोधन है उसके माध्यम से ये जोड़ी गई हैं। तो अब कौन कौन सी जो भाषाएं जोड़ी गई हैं वो भी आपको याद रखना है। तो संथाली है, डोगरी है, मैथिली है और बोडो है, ठीक है। संथाली, डोगरी, मैथिली और बोडो, ये चार भाषाएं हैं जिनको बानवा संविधान संशोधन अधिनियम 2004 द्वारा जोड़ा गया था, ठीक है। अब ये देखो टोटल कितनी भाषाएं हो गई, बाईस भाषाएं हो गई। अब इसमें एक और भाषा ऐड करने का जो विवाद बना हुआ है और वो है कोई भाषा, जो उड़ीसा सरकार है उसने तो अनुमति दे दी गई है, ठीक है, लेकिन जो केंद्र सरकार है उसकी अनुमति अभी बाकी है, ठीक। वर्तमान में अगर शास्त्रीय भाषाओं की अगर बात करें शास्त्रीय भाषा कितनी है वर्तमान में भारत में? तो छह शास्त्रीय भाषा है। अब वो छह शास्त्रीय भाषा कौन कौन सी है तो वो भी थोड़ा सा देख लेते हैं। एक है तमिल है, जिसको 2004 में शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया था, ठीक है। उसके बाद संस्कृत है, जिसको 2005 में शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया था। एक कन्नड़ है, जिसको 2008 में शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया है। तेलुगु है, जिसको 2008 में शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया है। उसके बाद मलयालम, जिसको 2013 में शास्त्रीय भाषा घोषित किया गया है। और लास्ट है उड़ीसा, ठीक है, या उड़ी उड़िया जो भाषा है, ठीक, उसको क्या किया गया है, शास्त्रीय भाषाओं में जोड़ा गया था। कब जोड़ा गया था? 2014 में, ठीक। तो भारत में छह शास्त्रीय भाषा है, ये आपको ध्यान में रखना है। और आठवीं अनुसूची में जो कुल भाषाएं हैं वो बाईस हैं। मूल अनुसूची में, मूल आठवीं अनुसूची की अगर बात करें तो उनमें चौदह भाषाएं थी। उसके बाद सिंधी को जोड़ा गया है, उसके बाद तीन भाषा और ऐड की गई है, और लास्ट में चार भाषाएं। लास्ट वाली जो चार भाषाएं हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। संथाली, डोगरी, मैथिली और बोडो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए भाषाओं से संबंधित, ठीक। तो आज के लिए बस इतना ही है, बाकी नेक्स्ट डे मिलते हैं अगले दिन के करंट अफेयर के साथ। तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद, थैंक यू.